हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम थर्टी वन के Square से लेके हंड्रेड तक की Square कैसे सोल्व करें उसको देखेंगे। ठीक है, तो जिसको मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, तो देखते हैं सबसे पहला पार्ट थर्टी वन से फिफ्टी तक का, यानी कि इनके बीच का Square कैसे निकालना है। तो हमें दो नंबर याद रखने हैं, फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव। फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव याद रखो, सोल्व हो जाएगा। For example forty one, forty one और फिफ्टी के बीच में कितने का गैप है, नाइन का गैप है। नाइन का Square कितना होता है, एटी वन। ठीक है, तो ये हमारा आ जाएगा बाद की संख्या है। पहले की संख्या निकालने के लिए हमें ट्वेंटी फाइव का यूज़ करना पड़ेगा। ट्वेंटी फाइव में से कितना गैप था, नाइन, नाइन माइनस कर देंगे, सिक्सटीन आ जाएगा। तो डिटेल में समझते हैं, डिटेल में समझ लो कितना गैप था फिफ्टी और फोर्टी वन में, सर नाइन का गैप था, नाइन का Square कितना होता है, एटी वन। ठीक है, सिक्सटीन कैसे आया था, ट्वेंटी फाइव में से नाइन गैप माइनस किया था और इसका गैप कितना होता है सिक्सटीन, ये हमारा सिक्सटीन ऐसे आया था। कोई अनदर एग्जांपल देखते हैं, बस दो नंबर याद रखना, पचास और पच्चीस, ट्रिक सोल्व। ठीक है जी, थर्टी फाइव का Square निकालते हैं। थर्टी फाइव का Square निकालने के लिए मुझे बताओ पचास और पैंतीस के बीच में कितना गैप आता है, सर पंद्रह का गैप आता है। पंद्रह का कितना Square होता है, दो सौ पच्चीस, two twenty five. Twenty five लिखना है हमें, only two digit, only two digit लिखने हैं हमें। बाकी सर टू का क्या होगा, टू को क्या करना है, कैरी, एक तरह से ये कैरी है जो हमें पहले वाली संख्या जो आएगी उसको उसमें ऐड करना है। तो पहले वाली कैसे निकालते हैं, ट्वेंटी फाइव का यूज़ करते हैं उसके लिए। ट्वेंटी फाइव में से नाइन माइनस किया था, यानी गैप, यानी फिफ्टीन माइनस करेंगे, twenty five minus fifteen, ten होता है, और टेन में से टेन मतलब टेन में क्या ऐड कर देंगे, टू, यानी ट्वेल्व। ठीक है जी, कैरी ऐड कर दिया हमने। नेक्स्ट देखते हैं टॉपिक जिसमें हम सोल्व करेंगे फिफ्टी वन के Square से लेके एटी के Square तक। ठीक है जी, तो फिफ्टी वन का एग्जाम्पल ले लेते हैं, फिफ्टी वन का एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसमें क्या होगा जी, फिफ्टी और फिफ्टी वन, यानी बस इसमें फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव वही दो नंबर याद रखने हैं। फिफ्टी और फिफ्टी वन में एक, चलो पहले मैं एग्जांपल बता देता हूँ, चलो इसको सोल्व कैसे करना है डायरेक्ट देख लो आप डिटेल में। फिफ्टी में एक ऐड हो रहा है, यानी कि वन का Square, वन का Square कितना होता है, वन होता है। ठीक है, वन का Square कितना होता है, वन होता है, लेकिन दो डिजिट चाहिए होती है तो हम ज़ीरो लगा देंगे तो दो डिजिट बन जाएगी। ट्वेंटी सिक्स कैसे आया, ट्वेंटी फाइव की ज़रूरत भी पड़ती है, उसमें एक का गैप था तो एक ऐड कर देंगे, ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। अनदर एग्जाम्पल देखो, पूरा समझ आ जाएगा कैसे हुआ है ये। सिक्सटी फोर का Square देखते हैं एक बार। ठीक है, सिक्सटी फोर और फिफ्टी के बीच में कितने का गैप आता है, फोर्टीन का, तो फोर्टीन का Square कितना होता है, वन नाइन्टी सिक्स। नाइन्टी सिक्स लिखेंगे और वन का क्या होगा, वन कैरी हो जाएगा जो पहले नंबर आएगा। नाइन्टी सिक्स, ट्वेंटी फाइव में कितना ऐड करेंगे, फोर्टीन, क्यों फोर्टीन का गैप है ना, तो फोर्टीन ऐड करने पे कितना आएगा, थर्टी नाइन, और थर्टी नाइन में कितना ऐड करेंगे, कैरी कितना था, वन, फोर्टी हो जाएगा। ठीक है जी, थर्टी नाइन और वन फोर्टी। तो ये टॉपिक भी सॉल्व होता है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, कौन सा देखेंगे, अ, ये तो हो गया। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं एटी वन के Square से लेके हंड्रेड तक के Square तक। जी हाँ, ये सॉल्व करना आ जाएगा आपको ईजीली। यहाँ पर हमें एग्जांपल लेते हैं नाइन्टी फोर का एग्जांपल, नाइन्टी फोर का एग्जांपल लेते हैं। यहाँ पर क्या होता है जी, हंड्रेड और नाइन्टी फोर के बीच में सिक्स का गैप आ रहा है, तो सिक्स का Square थर्टी सिक्स होता है, और नाइन्टी फोर में से माइनस कर देंगे कितना, जितना गैप आ रहा है सिक्स। तो डिटेल में देख लो एक बार आप, हंड्रेड और नाइन्टी फोर का गैप कितना था, सिक्स, तो सिक्स का Square कितना होता है, थर्टी सिक्स। एटी एट कैसे आया, नाइन्टी फोर में से सिक्स माइनस करने पर, और सिक्स ये क्या था, गैप था जी, हंड्रेड और नाइन्टी फोर का गैप था। ठीक है जी, अब हम देखते हैं कोई अनदर एग्जाम्पल, एटी नाइन का देख लेते हैं। एटी नाइन और हंड्रेड के बीच में कितना गैप है सर, इलेवन का गैप है, इलेवन का गैप है। इलेवन का Square बताओ, वन ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन लिख देंगे और वन हमारा कैरी हो जाएगा। कैरी को हम बाद में ऐड करेंगे, पहले ट्वेंटी वन लिखते हैं। ट्वेंटी वन लिखा, अब हमें क्या करना है, एटी नाइन माइनस कितना गैप था, इलेवन, है ना, इलेवन का Square एक सौ इक्कीस होता है, तो इलेवन माइनस कर देंगे, हमारे पास कितना आएगा सेवेंटी एट, और सेवेंटी एट में कितना कैरी था, वन ऐड कर देंगे सेवेंटी नाइन, तो इसका आंसर हो जाएगा सोल्व। तो इसी तरह आप किसी का भी एग्जाम्पल सोल्व कर सकते हो। ठीक है, और हम देखते हैं कि हमने आज क्या-क्या सोल्व किया और नेक्स्ट वीडियो में क्या देखने वाले हैं। तो आज हमने ये तीन शुरू के जो है टॉपिक सोल्व करना सीख लिया है। फोर्थ टॉपिक यानी हंड्रेड Square से लेके एक सौ पचास का Square हम कल की वीडियो में यानी नेक्स्ट वीडियो में देखने।